क्या आपको भी आजकल चक्कर आने लगे हैं या आंखों के सामने अंधेरा हो जाता है, या कभी आपको ऐसा लगता है कि आपकी बॉडी में तो बिल्कुल जान ही नहीं रही है, मतलब कोई भी काम करने जाओ बिल्कुल ऐसा महसूस होता है कि बॉडी में बिल्कुल जान नहीं है और कुछ काम नहीं किया जा रहा। अगर ऐसा है तो ये हो सकता है एनीमिया की वजह से। एनीमिया क्या होता है? शरीर के अंदर खून की कमी हो जाना, तो उसका ये कारण हो सकता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे कुछ सिम्टम्स बताऊंगी, ऐसे कुछ तरीके बताऊंगी जिससे आप खुद को देखकर या फिर अपने परिवार वालों को देखकर ये पहचान सकते हैं कि कहीं उनमें खून की कमी तो नहीं हो गई है। तो आपको इस वीडियो को कम्प्लीटली देखना है। वीडियो के एंड में मैं आपको उपाय बताऊंगी जिससे इस खून की कमी को घर के चीज़ों से ही पूरा किया जा सकता है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, जो मैं वर्ड बोल रही हूँ एनीमिया, खून की कमी, उसका मतलब है क्या उसके बारे में। तो एनीमिया khun ki kmmi का मतलब क्या है, मैंने पहले भी वीडियो बनाई है ब्लड की कॉम्पोजिशन के बारे में कि ब्लड जो है हमारा खून है उसके अंदर क्या-क्या मौजूद है उसके बारे में। तो मैंने उसमें आपको सेल्स के बारे में बताया है, जो तीन तरह के सेल्स है ब्लड के अंदर पाए जाते हैं। एक क्या है आरबीसीज, रेड ब्लड सेल्स, एक है डब्ल्यूबीसीज, व्हाइट ब्लड सेल्स, और तीसरा है प्लेटलेट्स। तो ये तीन तरह के ब्लड सेल्स होते हैं। तो इनके अंदर जो मैंने सबसे पहले आपको बताया है रेड ब्लड सेल्स, या तो उनकी कमी हो जाना या फिर जो वो काम करते हैं उनकी फंक्शनिंग में कुछ दिक्कत हो जाना, उसकी वजह से जनरली क्या होता है शरीर के अंदर खून की कमी हो जाती है, या फिर उसे हम क्या बोलते हैं कि एनीमिया हो जाता है। ओके, तो अब हम जान लेते हैं कि वो कौन से लक्षण हैं, वो ऐसी कौन सी चीजें हैं जिसको आप अपने आप देख के बिना टेस्ट करवाए, बिना ब्लड टेस्ट करवाए ये जान सकते हैं कि कहीं आप में खून की कमी तो नहीं हो गई है। तो सबसे पहली चीज जो आपको देखनी है वो आपकी स्किन पे से देखनी है, ठीक है। स्किन में क्या होगा, स्किन के अंदर क्या होगा, एक नॉर्मल सी चीज है, हमारे बड़े भी बोलते हैं कि जैसे कोई, हम ऐसे दोस्त लोग भी आपस में बोल देते हैं कि किसी की हथेली बिल्कुल पिंक दिख रही हो, रेड रेड सा दिख रहा हो, पिंकिश सा, तो हम यूं बोल देते हैं देख इसमें कितना खून है। तो वो चीज़ हमें देखनी है, ठीक है। जो हम बातें कई बार यूं यूज करते हैं ना, वो चीज़ें सच में होती भी हैं। तो पाम का जो कलर है, ठीक है, स्किन का जो कलर है वो अगर पीला होने लग गया है तो वो क्या है, खून की कमी की वजह से हो सकता है।
तो क्या देखना है कि अपनी पाम का कलर किसी दूसरे आसपास के लोगों के से मैच करके देखो, कहीं वो पेल तो नहीं हो गया है, या फिर अपनी पहले की कंडीशन से देखो कि वो पहले लाल था अब वो पेल होने लग गया है और साथ साथ और भी कुछ सिम्टम्स आने लग गया, तो वो क्या हो सकता है, खून की कमी की वजह से हो सकता है। और क्या है, जो आंखों का स्क्लेरा पार्ट है उसका जो कलर है वो पीला होने लग जाए तो वो भी किसकी वजह से होता है, खून की कमी की वजह से हो जाए। जनरली जो स्किन है, जैसे फेस है, एकदम से पेल सा येलोइश सब फेस दिखने लग गया है, तो वो किसकी वजह से हो सकता है, खून की कमी की वजह से हो सकता है। तो ये चीजें हमने कहाँ देखी है, सबसे पहले हमने देखी है स्किन में। उसके बाद हम कहाँ देखेंगे, नेल्स में। जो नेल्स है ना वो ऐसे ब्रिटल हो जाएंगे, वो ऐसे आसानी से टूट जाएंगे, ठीक है। कई कई कंडीशंस में क्या हो जाता है, एनीमिया के केसेस में जो नेल्स है ना वो ऐसे मुड़ने शुरू हो जाते हैं, मुड़े हुए से नेल्स हो जाते हैं उनके। जो बाल हैं वो क्या होंगे, बहुत हल्के होने लग जाएंगे। पहले आपके बाल बहुत सही थे, अब वो उनका जो टेक्सचर है वो कैसा होने लग गया, हल्का होने लग गया है बहुत। तो वो किसकी वजह से हो सकता है, आपकी बॉडी में खून की कमी की वजह से हो सकता है। फिर उसके बाद और हमें क्या सिम्टम्स देखने को मिलेंगे कि जो बॉडी है उसके अंदर वीकनेस फील होगी, जैसे कि पहले बहुत सही से काम किया जाता था, उतने लेवल का काम अब नहीं किया जा रहा है। बॉडी के अंदर दर्द, एकदम ऐसे मतलब थकावट सी, जैसे जान ही नहीं है, वीकनेस सी, ऐसा फील होने लग जाएगा। ये थी थर्ड चीज। उसके बाद चौथी चीज क्या आती है कि हमें ऐसा लगने लगेगा जैसे हम थोड़ा सा भी चल लिए तो जो दिल है ना वो बहुत ज़्यादा तेज तेज धक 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 करने लग गया, बहुत जैसे कानों में धड़कनें सुनाई देने लग गई, बहुत ज़्यादा पाल्पिटेशन होने लग जाएगी। वो हमें महसूस होगा कब, जब हमें खून की कमी होगी तब। जैसे एक बार स्टेयर्स चढ़े और एकदम दिल बहुत जोर से धक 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 करने लग रहा है, ऐसा लगेगा, खुद को महसूस होगा, ठीक है। और क्या होता है कि जो रेस्पिरेटरी सिस्टम है उसके अंदर क्या होगा, हमें शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होगी, मतलब जैसे स्टेयर्स चढ़े तो एकदम से ऐसे ऐसे हाफने लगे, सांस आने में दिक्कत होगी, बिल्कुल ऐसे घुटन सी महसूस होने लगी। इतनी घुटन नहीं है, आसपास के लोगों को महसूस नहीं हो रही, लेकिन तुम्हें घुटन महसूस हो रही है, सफोकेशन हो रही है, इरिटेशन हो रही है, उसका ये एक रीजन हो सकता है। और क्या है, मूड स्विंग्स होने लग जाते हैं। मूड स्विंग्स के अंदर जो इसमें देखा गया एनीमिया में, वो क्या होगा, डिप्रेस्ड सा हो जाएगा बंदा, मतलब लो मूड रहेगा। ये चीजें इसके अंदर देखने को मिलती हैं। और क्या होता है, जो फीमेल्स होती हैं उनके अंदर क्या है, जो रिप्रोडक्टिव एज की फीमेल्स है जिनके अंदर मेंस्ट्रुअल साइकिल हो रही है, मतलब मेंसेस होती है, तो उनके अंदर क्या होगा, जो मेंसेस का ब्लड है, जो ब्लड है वो क्या होगा, कम आना शुरू हो जाएगा, या फिर उसका कलर जो है वो रेड ना होकर लाइट लाइट कलर के होने लग जाएगा। तो वो किस चीज़ की वजह से हो सकता है कि अगर आपके शरीर में खून की कमी है या फिर क्या है, एनीमिया है। तो ये क्या थे कुछ तरीके जिससे आप जान सकते हैं कि आपके शरीर में कहीं खून की कमी तो नहीं होगी है।
अगर आपकी बॉडी में खून की कमी है तो वो किस वजह से हो सकती है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज क्या है, जो मतलब ऐसे आंखों से दिखने वाली चीज है, ठीक है, कोई किसी का एक्सीडेंट हो गया, किसी पर्टिकुलर जगह पे भाई चोट लग गई, चोट लगने से खून बह गया है बहुत ज्यादा, तो जो खून बह गया है वो बॉडी से निकल गया है, तो बॉडी के अंदर क्या हो गई है, खून की कमी हो गई है। तो ब्लड लॉस हो जाना क्या है, एक कारण है खून की कमी का, जो डायरेक्ट है, जो आपको देखने से पता चल रहा है, ठीक है, वो चीज है वो। उसके बाद और क्या हो सकता है, कोई भी ऐसी बीमारी हो जाना जिसकी जिसके अंदर खून की कमी हो जाती है, ठीक है, चाहे वो ब्लड से रिलेटेड है, चाहे वो कहीं भी किसी भी चीज से रिलेटेड है, कोई भी ऐसी डिजीज हो जाना। उसके बाद क्या है, कोई आपकी न्यूट्रिशनल दिक्कत है, डेफिशिएंसी है, कोई न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी है आपके अंदर, मतलब आप प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स कंज्यूम नहीं कर रहे हैं, खा नहीं रहे हैं, जिसकी वजह से आयरन डेफिशिएंसी हो गई है और उसकी वजह से anemia है। आयरन डेफिशिएंसी anemia एक एग्जाम्पल है उसका। तो ये शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, इसका क्या मतलब है खून की कमी से, ठीक है। जो पीला है वो आप जान सकते हो क्यों, क्योंकि रेड रखता है बॉडी को, खून तो खून नहीं है तो वो पीला होना शुरू हो गया, ठीक है, वो सब चीजें आप रिलेट कर सकते हो। शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ क्यों हुई वो मैं आपको बता देती हूँ कि जो रेड ब्लड सेल्स होते हैं, जो आरबीसीज हैं, ठीक है, उनके अंदर क्या है, एक चीज है, जैसे ये आरबीसी है, इसके अंदर ये एक चीज है, ठीक है, वो ये एक चीज क्या है, इस चीज को हम बोलते हैं hemoglobin, HB, जो क्या है टेस्ट किया जाता है जब देखते हैं ब्लड के टेस्ट में। जैसे बताया जाता है कि भाई इस पर्टिकुलर बंदे पे तो 14 ग्राम खून है, तो वो 14 ग्राम खून नहीं होता, वो HB का लेवल होता है। अब ये HB है क्या, ये HB क्या होता है, ये HB एक पिगमेंट होता है hemoglobin, जो क्या काम करता है, जो खून के अंदर जो है ऑक्सीजन को लेके जाता है खून के साथ साथ हर एक बॉडी के पार्ट में। मतलब जैसे खून हर जगह जा रहा है वैसे वैसे ऑक्सीजन भी सारी जगह पहुंचाता है क्या, HB। तो जब HB ही कम हो जाएगा, जब खून ही कम पहुंचेगा, आरबीसीज ही कम हो जाएंगे जिसके अंदर HB है, तो क्या होगा, सांस लेने में भी दिक्कत होगी, क्योंकि शरीर के अंदर क्या है, ऑक्सीजन की भी कमी हो जाएगी, ठीक है। तो ये एक रीजन है शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ होने का। अगली बात हम कर लेते हैं कि क्या किस तरीके से जानते हैं खून की कमी को। तो जनरली HB टेस्ट किया जाता है या फिर कंप्लीट ब्लड टेस्ट किया जाता है। कंप्लीट ब्लड काउंट उसे बोलते हैं सीबीसी। सीबीसी के अंदर हर एक चीज देखी जाती है जो जो ब्लड के अंदर प्रेजेंट है, और HB टेस्ट जब करते हैं तो उसमें सिर्फ hemoglobin की वो देखी जाती है कॉम्पोजिशन की कितना hemoglobin है, जिससे पता लगाया जा सकता है जनरली कि anemia है या नहीं है। तो वो आप आपके आसपास की पैथोलॉजी जो लैब्स होती है उससे आप पता लगा सकते हैं चेक करवा के कि कहीं आपको anemia तो नहीं है, अगर आपको ये सब लक्षण महसूस हो रहे हैं अपने अंदर तो। उसके बाद क्या है, अब हम बात कर लेते हैं कि क्या घरेलू चीजें, क्या घरेलू चीजें आप इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे क्या है आपकी शरीर में खून की कमी ठीक हो सके, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कुछ चीजों की। जो सबसे पहली चीज है वो क्या है, गुड़। गुड़ एक बहुत ही अच्छा सोर्स है, बहुत ही अच्छा सोर्स मैं बोलूँगी, जिससे खून की कमी पूरी हो जाती है। गुड़ चने का इस्तेमाल कर सकते हैं आप लोग, भरपूर मात्रा में उसमें आयरन प्रेजेंट होता है, जिससे क्या है आपका anemia ठीक हो जाएगा बहुत जल्दी रेगुलर यूज से गुड़ और चने की। उसके बाद क्या है, जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स हैं, मतलब कि जो हरी सब्जियां हैं, जिसमें सबसे अच्छा जो सबसे बेहतरीन है वो आती है पालक। आप पालक को सूप की तरह इस्तेमाल करें, उसको उबाल कर खाएं, उसकी सब्जी खाएं, किसी भी तरह से आपको उसको यूज़ करना है वैसे आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन पालक का यूज़ आपको बढ़ाना है आयरन की कमी को पूरा करने के लिए, खून की कमी को पूरा करने के लिए शरीर के अंदर, ठीक है। उसके बाद और क्या चीज़ें हम यूज़ कर सकते हैं इसके अंदर, अनार जो फ्रूट होता है उसके अंदर भरपूर मात्रा में आयरन प्रेजेंट होता है, जिससे क्या है खून की कमी पूरी हो जाती है। और चकुंदर बहुत ही मतलब कम पैसों में मिलने वाली एक इकोनॉमिक चीज़ है, जिस जो बहुत ज़्यादा इफेक्टिव चीज़ है जो आप यूज़ कर सकते हैं। और खजूर आप यूज़ कर सकते हैं, खजूर बहुत अच्छा एक सोर्स है जिससे क्या है शरीर में खून की कमी पूरी हो सकती है। और मैं आपको बता दूं कि ये खून की कमी किन के अंदर सबसे ज़्यादा होती है। ये होती है बच्चों के अंदर, महिलाओं के अंदर, जो रिप्रोडक्टिव एज की महिलाएं हैं या जो एडोलेसेंट गर्ल्स हैं, जिन जो प्यूबर्टी पे पहुंच गई है, जिनके अंदर मेंस्ट्रुएशन होती है, पीरियड्स होते हैं उनके अंदर, जो प्रेग्नेंट वुमेन है उनके अंदर, और जो जिन्होंने अभी अभी बच्चे को जन्म दिया है उनके अंदर, मतलब कि जो ब्रेस्ट फीड पे बेबी जो ब्रेस्ट फीडिंग करवाती है मदर्स उनके अंदर। तो ये सबसे, इनमें सबसे ज़्यादा मात्रा में क्या है खून की कमी पाई जाती है। जो प्रेग्नेंट वुमेन्स है ना टोटल, उसमें से 50% को क्या होती है खून की कमी पाई जाती है। तो उसका ध्यान देना उस अवस्था में बहुत ज़रूरी है। इन इन जो मैंने आपको बताए हैं उन एजेस में ध्यान देना, उन लोगों पे ध्यान देना जो इस अवस्था में है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खून की कमी को पूरा करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो अब ये बात कर लेते हैं कि जो डॉक्टर्स हैं वो क्या रिकमेंड करेंगे अगर खून की कमी होगी तो। सबसे पहली चीज़ तो डाइटरी मॉडिफिकेशन के लिए आपको बोला जाएगा कि अगर आप डाइट में अगर आप डाइट में ऐसा कंज्यूम नहीं कर रहे हैं जिससे आपको प्रॉपर अमाउंट में जो ऐसे प्रोडक्ट है जो आपको आयरन दे रहे हैं, जो आपके खून की कमी को पूरा कर रहे हैं, वो नहीं ले रहे हैं, तो आपको वो लेना है। प्रॉपर हेल्दी डाइट फॉलो करनी है, कुछ भी ऐसा जंक फूड वगैरह अवॉइड करना है, स्मोकिंग और अल्कोहल, ऐसी कोई भी लाइफस्टाइल रिलेटेड हैबिट्स है तो वो आपको बंद करनी है, अवॉइड करनी है बिल्कुल। और आप क्या कर सकते हैं, आप खून की कमी को पूरी करने के लिए आपको आयरन और फोलिक एसिड की टेबलेट्स दी जा सकती हैं डॉक्टर्स के द्वारा, तो वो आपको खुद डिसाइड नहीं करनी है, वो आपको डॉक्टर से पूछ के उसका कितना अमाउंट आपको चाहिए, आपको कौन सी गोली चाहिए, ये मिक्सचर में भी आती है, अलग-अलग भी आती है, तो वो डॉक्टर डिसाइड करेंगे कि आपको सिर्फ आयरन की कमी है, आयरन और फॉलिक एसिड की कमी है, कितनी हद तक कमी है, कि कितनी अमाउंट में आपको या फिर कितनी डोज दी जानी चाहिए। तो वो आपको डायग्नोज करवाने के बाद, डॉक्टर को दिखाने के बाद उनकी सलाह से ही लेनी है। तो ये बातें थी कुछ किसके बारे में, खून की कमी के बारे में, कैसे आप जान सकते हैं खून की कमी है आपके अंदर, क्या-क्या कारणों की वजह से क्या हो सकती है खून की कमी हो सकती है, किन किन को सबसे ज़्यादा खून की कमी पाई जाती है, और क्या-क्या ऐसे नुस्खे हैं, क्या-क्या ऐसे घर की चीज़ें हैं जिससे आप अपनी खून की कमी को ठीक कर सकते हैं। तो उसके बारे में हमने इस वीडियो में बात की। तो अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी और आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपको ऐसी कौन सी चीज़ ऐसी लगी जो आप कंज्यूम कर सकते हैं और जो आपके शरीर में अगर खून की कमी है तो आप उसको पूरा कर सकते हैं। जो सबसे इजी और जो सबसे अच्छी चीज़ आपको लगी वो आप मुझे बताइएगा और वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि अगर और किसी में भी ऐसी कमी है, किसी को ऐसी दिक्कत हो रही है तो उसको भी पूरी इन्फॉर्मेशन मिल सके और वो भी अपने लिए कुछ अच्छा कर सके। और thank you for watching.